और कहाँ गेली हो खेसारी लाल के विरोधी? इस फिल्म में चोली और ढोढ़ी दिख गया ना तो बड़का फेरा लगा देंगे हम सबके। बता अरे बाप के औकात नहीं है वो लोग को कि जो समीर चौधरी के एगो आके नखुनमो टच कर जाएगा। सुन तोरी माई के हम प्रणाम कर रही हो जो तोरा नियन नालायक के पैदा किया।
खुद को भोजपुरी का पावर स्टार कहने वाले पवन सिंह ने एक बयान दिया था कि हमने भोजपुरी में जो लकीर खींच दी है उसी में सब रेंग रहे। आप सभी जानते हैं कि पवन सिंह और खेसारी लाल यादव में जानी दुश्मनी चलती है और इस बयान देने के बाद खेसारी लाल यादव ने Sangharsh 2 का टीजर लॉन्च किया और इस टीजर के लॉन्च होते ही कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि तहलका मच गया। हमारे साथ भोजपुरी एक्टर समीर चौधरी जी हैं, उनसे बात करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि जिस प्रकार से पवन सिंह और खेसारी लाल यादव में अदावत चलती है, दोनों एक दूसरे को नीचा गिराने में लगे रहते हैं और खुद को ट्रेंडिंग स्टार कहने वाले खेसारी लाल यादव का जो नया मूवी आने वाला है, टीजर जो लॉन्च किया गया वो कहीं ना कहीं धमाकेदार है। तमाम चीजों को समझेंगे कि आखिर Sangharsh 2 की सफलता कितनी होगी, ये तो आने वाला समय बताएगा, लेकिन Sangharsh 2 के टीजर लॉन्च होने के बाद पवन सिंह कितना घबराए हुए हैं या उनसे कहीं बेहतर कहीं ना कहीं कुछ लॉन्च करने के फिराक में, आ, क्या लगता है टीजर लॉन्च हुआ है और पवन सिंह ने जो कहते हैं कि हमने भोजपुरी में जो लकीर खींच दिया है, सभी भोजपुरी के जो अभिनेता हैं अभिनेत्री है उसी में रेंग रहे हैं। Sangharsh 2 का टीजर किस प्रकार लगा?
हाँ, सबसे पहले नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। और कहाँ गेली हो खेसारी लाल के विरोधी, कहाँ गेली, कौन बिल में ढुक गेली बाबू? अरे देख रहे हैं, मने एगो आदमी आके बोलता है कि हम जो लाइन खींचे हैं ओकरा पे कोई नहीं रेंगेगा। आए आए अच्छा उसी में रेंग रहा है लोग।
नहीं, उसी में रेंग रहा है लोग।
आए जो ये लाइनमा खींचा गए है बाबू, बड़का लाइन है भोजपुरी की। मैं घोषित कर रहा हूं कि दूसरी ऐसी फिल्म है जो नदिया पार के बाद हर लोग देखेगा। और हम तो चाह रहे हैं कि फिल्म सीनापोलिस में लग जाए। हाँ लग जाएगा तो समझ रहे हैं कितना बड़का बात हो जाएगा। और खेसारी लाल दिल जीत गेली भाई, दिल जीत गेली तू, मान गेली हो। आय तू यादवंशी वाला काम कर रही, आय हाय ये बॉडी सोडी देखैली है, क्या फिल्म है भैया। एगो टीजर है, तबाही मचैले है, आग लगैले है। अब सोचिए, अब मान लीजिए कि टेलर आएगा तो क्या होगा। लेकिन अब हमको ये लग रहा है कि खेसारी लाल जी, ये जो छपरा मुबारकपुर घटना होले है, तोरा लाइव आवे के चाहल बा कि ना तू बोला। अरे भैया आपके समाज का ना लोग में हुआ था लड़ाई झगड़ा, आपके घर में अगर लड़ता कोई भाई तो आप शूटिंग छोड़ के तो जरूर एक बार आते, आए समझाने के लिए आते ना भैया। लेकिन आपको एक बार लाइव आके बोलना चाहिए था। हाँ, और पवन सिंह जी को भी लाइव आके एक बार बोलना चाहिए था मेरे भैया, लेकिन आप लोगों ने नहीं किया इस तरह से, तो थोड़ा सा दुखी है हम। लेकिन हम इस चीज से बहुत खुश हैं कि फिल्म अले भैया बहुत बिजोड़, Sangharsh 2, आय हाय हाय दिल खुश हो गया। लेकिन भोजपुरी को आप इतना ऊपर जो दिखा रहे हैं, साउथ लेवल छोड़ दीजिए, बॉलीवुड छोड़ दीजिए, हॉलीवुड से टक्कर लिए हैं। लेकिन याद रखिएगा, कहीं इस फिल्म में चोली और ढोढ़ी दिख गया ना तो बड़का फेड़ा लगा देंगे हम सबके, बता दे रहे हैं। क्योंकि अगर हमारी भोजपुरी समाज को ऊपर ले जाने का काम किया जा रहा है तो फिल्म भी उसी हद तक रहना चाहिए।
नहीं तो Pawan Singh और खेसारी लाल यादव में जो अदावत चलती है, दुश्मनी चलती है, दोनों एक दूसरे को नीचा गिराते हैं। जब भी सुन लीजिए, जब भी मौका मिलता है दोनों एक दूसरे का टंगड़ी खींच लेते हैं।
नहीं नहीं हाँ।
तो ये फिल्म जो आई है Sangharsh 2 का टीजर लोग पसंद भी कर रहे हैं। खेसारी लाल यादव लाइव आके बोले भी कि पवन भैया को भी फिल्म देखना चाहिए।
नहीं नहीं, काहेला काहेला देखेंगे।